क्या आपने कभी सोचा है स्वाद के लिए जो हम fast food खाते हैं वो कितने हानिकारक हो सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि कुछ fast food ऐसे भी हैं जो हमारी जान तक ले सकते हैं? नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे पांच ऐसे fast food जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है, यहाँ तक कि हमारी जान तक ले सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। पहले नंबर पर लिस्ट में आते हैं फ्रेंच फ्राइज़। फ्रेंच फ्राइज़ में सोडियम यानी नमक और तेल की मात्रा इतनी ज़्यादा होती है कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक हो सकते हैं। इससे ब्लड प्रेशर और ओबेसिटी जैसी बीमारियां हो सकती हैं। दूसरे नंबर पर आता है सबका फेवरेट पिज्ज़ा। क्या आप जानते हैं पिज्ज़ा में अधिक मात्रा में चीज़ और सॉस होने के कारण हमें हार्ट प्रॉब्लम्स, मोटापा या फिर डाइजेशन से संबंधित बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं। तीसरे नंबर पर आता है सोडा, जिसे हम मॉकटेल और कॉकटेल जैसी ड्रिंक्स में मिक्स करना बहुत ही पसंद करते हैं। पर क्या आप जानते हैं सोडा में इतने अधिक मात्रा में शुगर होता है कि इससे डायबिटीज़ और ओबेसिटीज़ का खतरा बहुत बढ़ सकता है।
चौथे नंबर पर आता है बर्गर। बर्गर में प्रोसेस्ड मीट और जंक फूड कैंसर और दिल की बीमारियों का खतरा बढ़ाता है।
पांचवें नंबर पर आता है फ्राइड चिकन। इसमें इतनी अधिक मात्रा में तेल इस्तेमाल होता है कि इससे हार्ट प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। fast food खाना कभी भी सही नहीं माना गया है, बावजूद इसके लोग इसका सेवन लगातार करते हैं। भले ही स्वाद में जंक फूड अच्छा हो, लेकिन जंक फूड खाने के कई और नुकसान हैं। आइए एक नज़र उन पर भी डालते हैं। जंक फूड आवश्यक पोषक तत्व जैसे विटामिन, प्रोटीन या फाइबर प्रदान नहीं करता, जिसकी वजह से इसकी अधिकता होने पर ऊर्जा में कमी महसूस हो सकती है। पोषक तत्व कम होने के कारण इसका अधिक सेवन करने से शरीर में पोषण की कमी हो सकती है। जंक फूड के सेवन से ध्यान केंद्रित यानी एकाग्रता में समस्या हो सकती है। यहाँ तक कि जंक फूड के नुकसान में मानसिक विकार और अस्थमा की समस्या भी शामिल है। दोस्तों, एक लंबी ज़िंदगी से ज़्यादा हमें एक स्वस्थ जीवन जीने की आवश्यकता है, इसलिए ज़रूरी है कि हम ऐसे हानिकारक fast food से अपनी दूरी बनाए रखें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए हो तो इसे शेयर ज़रूर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।